नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शाम शनिश्चराय। प्रदर्शकों मित्रों साथियों, जीवन में सफलता पाते पाना चाहते हो, सफलता का एक ही मूल मंत्र है, तन और मन में संतुलन। यदि तन और मन में संतुलन है तो जीवन में सफलता अवश्य मिलेगी। हारता वही है जो संतुलन खो देता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। नमो नारायण। बारह के बारह राशियों की सभी भाई बहनों को नवंबर 2024 के मासिक फलादेश में आपका स्वागत है। मित्रों साथियों, ये खुशियों का महीना है, त्योहारों का महीना है और जीवन की खुशियों का त्योहार के रूप में समेटे हुए नवंबर का महीना हमारे जीवन में दस्तक देने के लिए तैयार है। भारतीय सनातन संत में नवंबर के महीने को बड़ा शुभ माना जाता है। धनतेरस भी होती है, दिवाली भी होती है, छठ पूजा भी होती है, देव उठनी एकादश भी है। ये अलग बात है कि इस बार दिवाली थोड़ी सी एक दिन पहले है। इस महीने में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, उनको भी याद करने का दिन है, उनकी जयंती है। नवंबर के महीने से दिन छोटे होंगे, रात बड़ी होगी। गर्मी जारी और सर्दी का नजारा नवंबर का महीना संकेत दे रहा है। नवंबर का महीना अपने आप में बड़ा अद्भुत है। नक्षत्र गणनाओं की आधार की बात करूं तो बहुत कुछ देखने को मिलेगा। जिन लोगों का जन्म नवंबर के महीने में होता है ना, कुछ ऐसी खूबी होती है जो इन्हें औरों से अलग बनाती है, क्योंकि सूर्य राशि के अनुसार एक नवंबर से बाईस नवंबर के बीच में पैदा हुए लोग वृश्चिक राशि के माने जाते हैं। वृश्चिक राशि के राशि अधिपति मंगलदेव होने से जातक साहसी और महत्वाकांक्षी और दबंग स्वभाव का होता है। वहीं बाईस नवंबर पर जन्म लेने वाले लोग धनु राशि माने जाते हैं और धनु राशि का संबंध देवगुरु बृहस्पति से होने के कारण बृहस्पति की कृपा इनके कैरियर और व्यापार में विशेष उन्नति देती है। इनके जीवन में कभी धन की कमी नहीं रहती। नवंबर के महीने में पैदा हुए जातक क्रिएटिव और देखने में बड़े आकर्षक होते हैं। इस महीने दीपावली है, महालक्ष्मी पूजन है, धन त्रयोदशी है, छठ पूजा भी है, बहुत सुंदर त्योहारों का पर्व है। दो नवंबर को विश्वकर्मा दिवस और गोवर्धन पूजा भी होगी। तीन नवंबर को भाई दूज है, पंद्रह नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा है। तो अपने आराध्य अपने इष्ट को मनाने का शुभ अवसर मिलेगा आपको। और इस महीने माँ लक्ष्मी को कैसे मनाए, दीपावली किन मंत्रों का पूजन करें, Gurumantra With Daati Maharaj पे बहुत सी वीडियो आपको देखने को मिलेगा। बहुत कुछ बताऊंगा दीपावली को लेकर, धन को लेकर। मैं Gurumantra With Daati Maharaj पर थोड़ा सा आप रहिएगा, आपको बहुत कुछ मैं आपको बताऊंगा कि कैसा रहेगा और क्या करे और क्या नहीं करे दीपावली पर, क्योंकि मैं राशिफल बहुत पहले डाल रहा हूं तो बहुत जल्दी आपको कब दीपावली है, धनतेरस पे क्या करे, दीपावली पे क्या करे, गोवर्धन पूजा पे क्या करे, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। लेकिन कैसा रहेगा नवंबर बारह के बारह राशियों के लिए, ग्रह नक्षत्रों की स्थिति के बारे में मैं आपको बता देता हूं। इस महीने सात नवंबर शुक्रदेव का संचरण धनुराशि में होगा। माह के प्रारंभ में शुक्रदेव वृश्चिक राशि में संचरण करेंगे, लेकिन सात नवंबर को वो धनुराशि में आ जाएंगे। सूर्यदेव इस समय नीच राशि तुला में संचरण करेंगे, सोलह नवंबर को सूर्यदेव वृश्चिक राशि में आ जाएंगे। छब्बीस नवंबर को बुधदेव वृश्चिक राशि में वक्री होंगे। मंगलदेव नीच राशि कर्क में संचरण कर रहे हैं। बृहस्पतिदेव वृषभ राशि में वक्री अवस्था में संचरण कर रहे हैं। शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री अवस्था में संचरण कर रहे हैं। राहुदेव मीन राशि और केतुदेव कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं। यह है नवंबर 2024 में ग्रह योगायोगों की स्थिति। इस बार नई चीजें कुछ बताऊंगा, बारह के बारह राशियों के लिए यह बताऊंगा कि आपकी संतान की पढ़ाई कैसे रहेगी, क्योंकि माता पिता को बच्चों की पढ़ाई की बड़ी चिंता है। प्रत्येक राशि, मैंने बारह के बारह राशियों के बच्चों की एजुकेशन के बारे में चर्चा करूंगी, पढ़ाई के हिसाब से किस दिशा में इनके लिए अच्छा रहेगा और पढ़ाई में ये बच्चे कैसे रहेंगे, ये सब बात करूंगा। आप उनके स्वभाव के बारे में बताऊंगा, किस लाइन में उन्हें ज्यादा सफलता मिलेगी, किस विषय पर उन्हें अधिक आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। नवंबर 2024 आपके लिए कैसा रहेगा, नक्षत्र गणना हिसाब से कैसा रहेगा, नक्षत्र गणों का राशि परिवर्तन किस क्षेत्र में क्या प्रभाव पड़ेगा, किन किन क्षेत्रों में सावधानी बरतनी है, क्या भाग्य आपकी दस्तक देगा, क्या काम बनेंगे, क्या कारोबार में सफलता मिलेगी, ये सारी जानकारी नवंबर के राशिफल में बारह के बारह राशियों के लिए मैं दूंगा। साथ ही कामकाज, कारोबार, नौकरी, समाज, परिवार, स्वास्थ्य, शिक्षा का विस्तार से चर्चा भी करूंगा, मोटा मोटा भी बताऊंगा और विस्तार से चर्चा भी करूंगा। ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है, ये आपकी नाम राशि पर आधारित है और राशिफल को चंद्र राशि से ही देखना उत्तम माना गया। मैंने लगन को ध्यान में रखा, यदि आपकी मेष राशि या मेष लगन है दोनों से सटीक मिलेगा, लेकिन राशिफल सदा चंद्र राशि से देखना चाहिए, वो सटीक रहेगा। मित्रों, पुनः हृदय से नवंबर के राशिफल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं, प्रयास करूंगा अपने अनुभव के आधार पर कि नवंबर का महीना आपके लिए मैं अच्छा बोलूं। हाँ, साधारण सा व्यक्ति हूं, कोई भूल हो जाए तो पहले मैं दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूं। चलिए शुरुआत करते हैं नवंबर का महीना। और अब मैं राशि चक्र भाग चक्र की नौवीं राशि यानी धनु राशि के लिए नवंबर 2024 का महीना नक्षत्र गणनाओं के आधार पर राशिफल का क्या संकेत दे रहा है इस विषय पर हूं। पुनः याद दिला रहा हूं कि ये निजी आकलन है और ये जनरल प्रोडक्शन है। आप जानना चाहते हैं कि आपके लिए आने वाला नवंबर का महीना कैसा रहेगा तो नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर जरूर संपर्क करिएगा। धनु राशि वालों के लिए राशिफल का नवंबर महीने का राशिफल का संकेत दूं उससे पहले धनु राशि वालों के लिए बच्चे एजुकेशन में कैसे रहेंगे और किस क्षेत्र में उन्हें सफलता मिलेगी, थोड़ा सा धनु राशि के बच्चों की बात करते हैं। धनु राशि की राशि अधिपति बृहस्पति देव है और धनु राशि के बच्चे जिज्ञासु, ईमानदार और वफादार होते हैं।
पढ़ाई हो या जीवन का हर क्षेत्र हो, ये चुनौतियों को स्वीकार करना पसंद करते हैं। इस राशि के बच्चे बुद्धिमान, प्रखर और सात्विक विचारों वाले होते हैं। कोई भी बात बड़ी जल्दबाजी से समझ जाते हैं, बहुत जल्दी समझते हैं। धनुराशि के बच्चे हमेशा नई जानकारी की तलाश में रहते हैं। धनुराशि के बच्चे विपरीत प्रश्न में बेहतरीन प्रदर्शन कर सकते हैं और अपने विषयों पर बहुत अधिक सोच विचार करते हैं। ये पढ़ने लिखने और विषयों की खोज करने का आनंद लेते हैं। बड़े होकर ये बच्चे शिक्षार्थी बनते हैं तो इनको कैरियर के रूप में अच्छा परिणाम मिलता है। हालांकि ये बच्चे निर्णय लेने में समय लेते हैं, लेकिन एक बार जिस निर्णय पर पहुंच जाए फिर उसे डिगते नहीं। कोई भी निर्णय लेने में थोड़ा सा टाइम लेते हैं, लेकिन निर्णय ले लिया तो फिर पीछे नहीं हटते। धनुराशि के बच्चे खुश मिजाज, मजाकिया, लेकिन अन्याय को कभी बर्दाश्त नहीं करते। उन्हें दुनिया देखना पसंद है, यात्रा का शौक है और प्रकृति के नजदीक रहते हैं। हाँ, कभी-कभी अपने बेतुके सवालों से आपको परेशान कर सकते हैं। आपका धनुराशि का बच्चा है, मानसिक और शारीरिक दोनों तरह का श्रम करने में अव्वल है। ये बच्चे भाग्यशाली होते हैं, इन्हें बस अपने नक्श लक्ष्य निर्धारित करना होता है। बड़े भले और सज्जन होते हैं धनुराशि के बच्चे। मानवीय और धार्मिक विषय में रुचि रखते हैं और धनुराशि के बच्चों को बचपन से ही पढ़ने का बहुत शौक होता है। किताबें बहुत अच्छी लगती, दोस्त की तरह किताबें लगती। धनुराशि के बच्चे बड़े होकर साइंस, गणित, राजनीति, कॉमर्स और अकाउंट के विषय में अधिक सफल और बहुत अच्छे खिलाड़ी भी होते हैं। ये था धनुराशि के बच्चों के बारे में मेरा कोई निजी आकलन। थोड़ा सा मैं दबाव नहीं देता, ऐसा मेरे को समझ में आया, मैंने बता दिया। अब धनुराशि वालों के लिए नवंबर 2024 का महीना नक्षत्र गणनाओं के आधार पर राशिफल का क्या संकेत दे रहे हैं, तो सबसे पहले ये देखते हैं कि आपके लिए गोचर किस प्रकार की स्थिति बनाए, यानी ग्रहों को समझने का प्रयास करते हैं। धनुराशि के राशि अधिपति बृहस्पति देव है। माह के आरंभ से लेकर अंत तक वक्री अवस्था वृषभ राशि छठे भाव से संचरण करेंगे। छठे भाव में विराजमान बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि कर्म भाव, सप्तम दृष्टि व्यय भाव और नवम दृष्टि धन भाव पर रहेगी। सूर्यदेव माह के आरंभ में अपनी नीच राशि तुला से ग्यारहवें भाव में संचरण करेंगे। सोलह नवंबर को सूर्यदेव वृश्चिक राशि बारहवें भाव में आएंगे, जहां बुधदेव शुक्रदेव पहले से विराजमान। छब्बीस नवंबर को बुधदेव वृश्चिक राशि में वक्री होंगे और सात नवंबर को शुक्रदेव अपना राशि परिवर्तन कर धनु राशि लगन भाव में संचरण करेंगे। मंगलदेव नवंबर माह में अपनी नीच राशि कर्क में अष्टम भाव में रहेंगे और शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री अवस्था में तीसरे भाव में संचरण करेंगे। राहुदेव चतुर्थ भाव मीन राशि और केतुदेव कन्या राशि दसम भाव में संचरण। यह है धनु राशि वालों के लिए नवंबर के महीने में ग्रह नक्षत्रों का संचरण। अब इनको मोटा मोटा मैं देखूं तो मोटे मोटे दृष्टिकोण से ग्रह नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से कामकाज, कारोबार, नौकरी और धन को लेकर धनु राशि वालों को नवंबर के महीने बेहतर सफलता का संकेत नजर आ रहा है। जॉब संबंधी बहुत सी बाधाओं से आपको मुक्ति मिलेगी। कर्म की ओर प्रेरित रहेंगे और काम पर आप ध्यान देंगे।
यदि आप सरकारी नौकरी में कार्यरत है या प्रशासनिक अफसर हैं, आपको अपने प्रयासों के अनुकूल लाभ मिलेगा और मन की अभिलाषाएं पूरी होगी। पद प्रतिष्ठा, इंक्रीमेंट, प्रमोशन का लाभ मिलेगा। लेकिन युवा और विद्यार्थियों को कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा के क्षेत्र में थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ी सी सावधानी बरतनी पड़ेगी। पारिवारिक जीवन में आप थोड़ी सी चिंता और असुरक्षा की भावना आपको परेशान करेगी। एक बहुत जरूरी बात, यह समय निजी संबंधों में पवित्रता का है, इसमें किसी तरह की लापरवाही आपको नुकसान करेगी। स्वास्थ्य को लेकर भी धनुराशि वालों को नवंबर के महीने में सावधानी बरतनी चाहिए। ये था नवंबर के महीने में धनुराशि वालों का मोटा मोटा मेरा संकेत। जब ये ग्रह आपस में योगायोग बनाएंगे, दृष्टि संबंध बनाएंगे, युति संबंध बनाएंगे, तब इन संपूर्ण ग्रह नक्षत्र गणनाओं का धनुराशि वालों पर कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार और शिक्षा और स्वास्थ्य के हिसाब से क्या प्रभाव पड़ेगा, मैं विस्तार से बात करूंगा। धनुराशि वालों के लिए नवंबर 2024 का राशिफल। और सबसे पहले धनुराशि की युवा और विद्यार्थियों के लिए क्या संकेत मिल रहा है। धन, धनुराशि के युवा और विद्यार्थियों को कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा के दृष्टिकोण से अच्छी सफलता और लाभ के लिए थोड़ी सी मेहनत और थोड़ा सा परिश्रम करना पड़ेगा। धनुराशि वालों के लिए पंचमेश मंगलदेव अष्टम भाव में अपनी नीच राशि कर्क से संचरण कर रहे हैं और चतुर्थ भाव में राहुदेव विराजमान है और छठे भाव में वक्री बृहस्पति देव का संचरण है। इस माह मेहनत और परिश्रम का फल मिलेगा, लापरवाही नुकसान दे सकती है। अनावश्यक आलस्य, प्रमाद, व्यर्थ का भ्रमण, सोशल मीडिया पर जमे रहना आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। माह के उत्तरार्ध में कैरियर, कामकाज, कारोबार, शिक्षा के दृष्टिकोण से युवा और विद्यार्थियों के लिए परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा, प्रयास सार्थक होंगे। कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा संबंधी समस्या का समाधान मिलेगा। पढ़ाई में अच्छी सफलता मिलेगी। मेडिकल, वकालत, तकनीकी क्षेत्र और अकाउंट के क्षेत्र में, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययन विद्यार्थियों के लिए अच्छा योग नजर आ रहा है। युवा वर्ग को यह महीना पूर्ण लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। कैरियर, काम धंधे को लेकर आप संतुष्ट रहेंगे। कैरियर को बेहतर करने के लिए जो लक्ष्य आपने तय किए उसे आप आराम से पा सकते हैं। इस समय आपका कम्युनिकेशन स्किल, आपकी वाणी, लेखन के जरिए कैरियर की दिशा में अच्छी सफलता हासिल करें। उच्च शिक्षा में अध्ययनरत युवा और विद्यार्थियों के लिए उत्तरार्ध अच्छी सफलता का संकेत दे रहा है। लेकिन इस माह अनैतिक कार्य और शॉर्टकट धन कमाने से युवाओं को बचना चाहिए, अन्यथा नुकसान हो सकता था। ये हो सकता है। ये था युवा और विद्यार्थियों के लिए नवंबर के महीने में मेरा निजी संकेत। अब मैं व्यवसाय, नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण की चर्चा करूंगा। कामकाज, कैरियर, कारोबार, आर्थिक दृष्टिकोण से धनुराशि वालों को नवंबर के महीने में अपनी क्षमता और सामर्थ्य दिखाने का अवसर मिलेगा। धनुराशि वालों के लिए दसम भाव में केतुदेव विराजमान है। सप्तमेश और दसमेश बुधदेव, षष्ठेश और लाभेश शुक्रदेव के साथ बारहवें भाव में संचरण करें। इस माह आपकी सोचने समझने की क्षमता में सुधार होगा। इस समय आप व्यापार में अच्छी रणनीति बनाकर आगे बढ़ेंगे। व्यापारी वर्ग को नई अपॉर्चुनिटी का लाभ मिलेगा। कंस्ट्रक्शन, एजुकेशन, आड़तिया, कॉन्ट्रैक्टर के साथ साथ यदि जमीन जायदाद का आप काम कर रहे हैं तो आपको विशेष सफलता मिलेगी। भवन, भूमि, प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा। कार्य विस्तार होगा, आर्थिक पक्ष मजबूत होगा।
कार्य विस्तार करने का मौका भी मिलेगा। व्यापार में नए संबंधों का लाभ मिलेगा। कारोबार में उन्नति का अवसर प्राप्त होंगे। आर्थिक स्थिति पहले से मजबूत होगी। धन राशि वालों के लिए कामकाज को लेकर, कैरियर, व्यवसाय को लेकर आपके पक्ष में समय रहेगा और परिस्थिति आपके अनुकूल रहेगी। मनोआवश्यकताओं की पूर्ति होगी, मनोबल मजबूत होगा, आप उमंग के साथ कार्य आगे बढ़ेंगे और आपको सफलता मिलेगी। व्यावसायिक यात्राओं का पूरा लाभ मिलेगा। यात्राओं का परिणाम आर्थिक रूप से आपकी स्थिति को मजबूत रहेगा और व्यवसाय में आमदनी की बढ़ोतरी होगी। यदि आपका कार्य सरकारी क्षेत्र से जुड़ा हुआ है या सरकारी परियोजना में आप ठेकेदारी का काम करते हैं, संपूर्ण लाभ और सफलता का संकेत नजर आ रहा है। सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा, वरिष्ठ अधिकारियों से सराहना प्राप्त होगी और आपको अच्छे व्यावसायिक फलों की प्राप्ति के साथ साथ आर्थिक सुदृढ़ता भी आएगी। नौकरी के दृष्टिकोण से नवंबर का महीना अच्छा संकेत दे रहा है। यदि आप नौकरी में है तो मनोनुकूल स्थान परिवर्तन, धन लाभ के स्रोत बढ़ेंगे। कार्य व्यवसाय में अच्छे मनोनुकूल बदलाव भी संभव है। इसमें भाग्य आपके पक्ष में कर ले रहा है। व्यावसायिक रूप से कोई बड़ा सपना भी आपका साकार हो सकता है। आय पक्ष मजबूत होगा और उन्नति के उत्तम अवसर मिलेंगे। समय पर टारगेट पूरा होने से उच्च अधिकारी प्रसन्न होंगे और लाभदायक महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां प्राप्त हो सकती। ये था कामकाज, कारोबार, नौकरी की दृष्टि धनुराशि वालों के लिए नवंबर पर संपूर्ण ग्रह नक्षत्र गणना आपके लिए उत्तम लाभ और सफलता का संकेत दे रही है। अब आप चाहते कि भाग्य आपके पक्ष में करवट ले और भाग्य के साथ मिले तो धनुराशि वालों नवंबर के महीने में हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत अपने पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए और सिद्ध कुंजी का स्त्रोत के साथ पाठ करें। तत्पश्चात माई के श्री चरणों में एक जटा वाला नारियल अर्पित कर दे। एक नवंबर से लेकर आठ नवंबर तक ये उपाय निरंतर करने से कष्ट, परेशानियां, दुखों से छुटकारा मिलेगा। चने की दाल, श्रद्धानुसार चने की दाल, कहीं घोड़ा मिल जाता तो अपने हाथ से खिला के आ जाना, उत्तम लाभ मिलेगा। कानूनी मसले हल होंगे। ओम नमः भगवते वासुदेवाय नमः और ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः, इन दोनों मंत्र का श्रद्धानुसार जाप करने से भाग्य आपके पक्ष में करवट लेगा। नमो नारायण। अब मैं बात करूंगा पारिवारिक और सामाजिक दृष्टिकोण से कैसा रहेगा आपके लिए। निजी जीवन की बात करूं, पारिवारिक जीवन की बात करूं, सामाजिक स्थिति की बात करूं तो धन राशि वालों के लिए नवंबर का महीना थोड़ा सा कमजोर नजर आ रहा है। धन राशि वालों के लिए राहुदेव चतुर्थ भाव में संचरण करेंगे। पंचमेश मंगलदेव अपनी नीच राशि कर्क में अष्टम भाव में संचरण करेंगे और नवमेश सूर्यदेव माह के आरंभ में अपनी नीच राशि तुला में लाभ भाव में संचरण करेंगे। लग्नेश चतुर्थेश बृहस्पतिदेव वक्री अवस्था में छठे भाव में संचरण करेंगे। द्वितीय और तृतीय शनिदेव वक्री अवस्था में तीसरे भाव में उपस्थित रहेंगे। सप्तमेश बुधदेव का संचरण बारहवें भाव से और षष्ठेश शुक्रदेव के साथ कुछ चीजों पर जिन आपको ध्यान रखना पड़ेगा। परिवार में अप्रत्याशित घटनाओं का संकेत नजर आ रहा है। परिवार में किसी वयोवृद्ध व्यक्ति का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है और कोई आपके साथ धोखा भी कर सकता है।
विशेषकर पिता के स्वास्थ्य को लेकर अच्छे संकेत नजर नहीं आ रहे, लापरवाही नहीं करें। पैतृक संपत्ति के मसलों को कोर्ट कचहरी से दूर रहे। इस समय सरकारी संस्थाओं को नियमों की अवहेलना नुकसान देगी। Income tax, sale tax, GST में विशेष सावधान रहने की आवश्यकता है। पारिवारिक जीवन में लेन देन और पारिवारिक सदस्य आपसी समायोजन के लिए थोड़ी सी सावधानी बरतें। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से नवंबर का महीना अच्छा संकेत नहीं दे रहा है। लग्न ही चतुर्थेश बृहस्पति वक्री अवस्था में छठे भाव में संचरण करें और सूर्यदेव माह के आरंभ में अपनी नीच राशि में संचरण करें। अष्टम भाव में नीच राशि का मंगलदेव विराजमान है। कामकाज का दबाव बना रहेगा, भागदौड़ लगी रहेगी, इसलिए बहुत जरूरी है मानसिक संतुलन बना रहे, वजन पर नियंत्रण बना के स्वयं को फिटनेस रखना बहुत जरूरी। गले के संक्रमण के प्रति लापरवाही नहीं बरतें। इसमें कमर को लेकर, मसल्स को लेकर या नर्वस सिस्टम को लेकर परेशानी का संकेत है। शरीर को उचित आराम देना बहुत जरूरी है और नींद को लेकर समझौता नहीं करेंगे तो अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। क्या उपाय करें? इस एक महीने में मांस और मदिरे का सेवन नहीं करें। हर रोज सुबह और शाम हनुमान चालीसा का पाठ ब्रह्म मुहूर्त में जरूर करें। रात्रि आठ बजकर चालीस मिनट के आसपास हर मंगलवार और शनिवार को आप सुंदरकांड का पाठ करें तो बहुत अच्छा रहेगा। तुलसी मैया के आगे हर रोज सुबह और शाम शुद्ध देसी कपूर का दीपक जलाना अच्छा रहेगा और सुबह और शाम घर में गूगल का धूप करेंगे तो परेशानियों में कमी आएगी। नमस्कार दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था धनुराशि वालों के लिए नक्षत्र गणनाओं के आधार पर नवंबर का राशिफल। मेरा निजी आकलन, न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी है। हाँ, मेरी से कोई भूल हो गई हो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहे, समृद्धि से रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daatimaharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daatimaharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daatimaharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।